बटरफ्लाई वाल्फ उद्देश्य इस कक्षा में आप बटरफ्लाई वाल्फ के बारे में जानेंगे बटरफ्लाई वाल्फ एक ऐसा उपकरन है जो की विशेशकर पाइपों के एक भाग से बहाफ को एक रोटेटिंग डिस्क द्वारा नियंत्रित करता है डिस्क वाल्फ, वाल्फ बॉड़ी अर्थात शैफ्ट में लगे एक लचीले पदार्थ से सटा होता है और डिस्क के रोटेशन का नियमन करता है आईए अब हम इस वाल्फ के कार्य पर ध्यान दे हैंडल के 90 डिग्री घुमाने पर बटरफ्लाई वाल्फ बंध होता वो खुलता है अब आप पाइप के मद्धे भाग में स्थित इस सपाट गोलाकार प्लेट को देख रहे है इस प्लेट में एक चड़ है जो वाल्फ के बाहर की ओर एक एक्च्वेटर से जुड़ी है इस एक्च्वेटर को घुमाने से प्लेट बहाव की समनांतर या लंबवत घुमती है फिर भी प्लेट बहाव की भीतर ही रहती है अतह वाल्फ की स्थिती जैसी भी हो बहाव के दबाव को मंद कर दिया जाता है बटरफलाई वाल्फ कई प्रकार के होते हैं भिन्न दबावों तथा भिन्न भिन्न उप्योगों के लिए लचीला बटरफलाई वाल्फ जिसमें लचकदार रबर सीट होती है कारेशील दबाव 16.30 kg प्रती सेंटीमीटर स्क्वाइर बढ़िया कारेशमता वाला बटरफलाई वाल्फ जो मध्य से कारेशील दबाव 11.30 kg प्रती सेंटीमीटर स्क्वाइर तक त्रिकेंद्रिय बटरफलाई वाल्फ जो की प्रायह धातु सीट के डिजाइन का होता है कारेशील दबाव, 102 किलोग्राम प्रती सेंटीमीटर स्क्वेर बटरफ्लाई वाल्फ का उप्योग, बहाव के नियमन तथा विवस्ता को प्रिथक करने के लिए होता है सारांश अब आपने जान लिया है कि बटरफ्लाई वाल्फ प्रवाह को नियंतरत करने के लिए एक उपकरन है विशेशित पाइप के एक भाग में द्रफ के प्रवाह के नियमन हेतु प्रयोग होता है आपने इसकी कारे प्रणाली, प्रकारों तथा उप्योग के स्थानों के बारे में भी जाना आशा है आप बटरफ्लाई वाल्फ के उप्योगों को भूलेंगे नहीं ठीक है ना? धन्यवाद